हलो गाइस मैं हूँ सुमेर सिंग यान वैलकम बैक माई यूडूब चैनल जो दोस्तों आज हमारे पास आईए टी यूवी थ्री डबल ओ जो आज हम इसके अंदर लगाने वाले हैं डेला कंपनी की सर्च फोग लाइट या पर देख सकते हैं और इसमें हम लोग लगाने वाल हैं यहाँ पर देख सकते हैं और यह हमारी डेला कंपनी की और यह हमारी रैंबो कलर में यह आपको लाइट देखने को मिल जाती है और यह हमारी जो ऊपर जो हम लोग जो रूप पर लगाने वाले हैं यह वाली रोड और यह इसका लाइट के हम लोग यह क्लैम भी लगा च लगा दीये और इसकी बल्ब की बात करें तो इसके अंदर एक बलब हमारा 55-वाट का रहता यह और यह हमारा हेलोजन बल्ब रहता यह आप देख सकते हैं काफी बढ़ीजन तरीके से हमने बिल्कुल डिस्टेंस मिला कि हमने ये वाली लाइटे लगा दी है और काफी बढ़िया तरीके से बिलकुल फुल टाइट हो चुकी है ताकि शल्ती गाड़ी में इस बिलकुल आवाज नहीं करें और काफी बढ़िया तरीके से déjàं रहें और आपे देख सकते हैं इसके अंदर ये वाला क्लैंप सावदानी पूरवक लगाने वाले हैं और यह हमारा 8 mm वायर है यह आप देख सकते हैं क्यूंकि यह जो हमारी हेलोजन लाइट है उस पर काफी अच्छा वायर लगाना पड़ता है ताकि इसको बेटरी का पावर अच्छा मिले और आप पर देख सकते हैं यह हमारा क्लेम कस्ट चुका है बिल्कुल यह हमारी रूफ लाइट में यह पर देख सकते हैं जो हमार जो रूफ पे जो रूफ रेल रहती है उसके हमारी यह लाइट लग चुकी है बढ़िया तरीके से यह आप देख सकते हैं और काफी बढ़िया तरीके स हम लोग इसके connection भी करने वाल है और आप यहां से देख सकते हैं यह जो वायर है वायर को हमने जस रॉड के पीछे हमने बिल्कुल टाइक क्लिप से बांद दिया है ताकि सामने से देखने से काफ़ी गंदा ना लगे कि यह मतलब कि वायरिंग किस टाइप से करी हुई है पर आ हमने टाइक क्लिप से हमने यह पीछे बड़िया तरीके से यह वाली जो रोड के पीछे हमने बांद दिया यह आपर देख सकते हैं यह वाली बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से बिल्कुल हमारे यहां काम होता है यह आपर देख सकते हैं वायरिंग आपको दिखेगी नहीं कुछ सामने से और काफी बड़ीया तरीके से हमने इसकी connection करतने वाले है और यहां पर देख सकते हैं यह हमारा toggle switch है और यहां पर हम लोग छेट करने वाले हैं यहां पर जो flap रहता है जो fuse वाला flap रहता है यहां पर देख सकते हैं यहां पर हम लोग यह वाला switch लगाने वाले है यह वाला स्विच हमारा लख रुपा है यहां पर यहां पर हमने इसलिए कि अवाई कि यह वाला फ्लेप जिससे कभी आपको भी स्विच हटाते हैं तो यह वाला फ्लेप आप इसका बिल्कुल अच्छेद आपके डेज़ोर्ट पर नहीं दिखेगा बसका लिए आपकी फ्लेप पर ही दिखेगा और इससे नहीं दिखेगा काफी बढ़िया रहता है और आप देख सकते हैं यह हमारी लाइड भी ओन हो चुकी है और आप यह द